हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज है 30 जनवरी 2024 और 30 जनवरी 2024 से chhattisgarh daily current affairs से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं, सारे क्वेश्चन के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे। 29 जनवरी का करंट अफेयर को डिस्कस नहीं किए हैं तो 29 जनवरी वाला भी करंट अफेयर को क्या है कंटिन्यू करेंगे। अगर आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ। टेलीग्राम चैनल में आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए करंट अफेयर सेशन की ओर हमारा पहला क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा आज का पहला क्वेश्चन। हाल ही में कहाँ छत्तीसगढ़ का पहला आयुर्वेद विश्वविद्यालय बनेगा? तो कहाँ पर बनेगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, रायपुर में। रायपुर में प्रदेश का पहला आयुर्वेद विश्वविद्यालय बनेगा। तो चलिए इसका डिटेल्स के बारे में जानते हैं। छत्तीसगढ़ में आयुर्वेद के छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी, रायपुर में खुलेगा प्रदेश का पहला आयुर्वेद विश्वविद्यालय, शिक्षा मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने किया घोषणा। छत्तीसगढ़ में भी शिक्षा मंत्री कौन है? तो बृजमोहन अग्रवाल जी हैं, तो उन्होंने क्या है इसकी घोषणा की है। अब देखो, छत्तीसगढ़ का पहला आयुर्वेद विश्वविद्यालय छत्तीसगढ़ के रायपुर में खुलेगा। तो ये है छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ के मैप में कहाँ है रायपुर? तो ये देखिए, ये है छत्तीसगढ़ के मैप में रायपुर। रायपुर जैसे आपको रायपुर शब्द आया तो आपको कुछ चीज़ों को आपको याद रखना पड़ेगा। आप रिवीजन करिए, ठीक है, भले ही समय ज़्यादा लगेगा लेकिन आपको रिवीजन करना है। जैसे मान के चलो यहाँ पर देखेंगे तो उरला है, यहाँ पर उरला और सिलतरा है, ठीक है। उरला क्या है? प्रदेश का प्रथम औद्योगिक विकास केंद्र है। सिलतरा प्रदेश का सबसे बड़ा औद्योगिक विकास केंद्र है। रायपुर, रायपुर किस नदी के किनारे बसा है? तो रायपुर खारून नदी के किनारे बसा है। रायपुर शहर की स्थापना किसने किया था? तो रायपुर शहर की स्थापना कलचुरी राजवंश के राजा थे रामचंद्र देव, ठीक है, रामचंद्र देव थे, उन्होंने अपने पुत्र ब्रह्मदेव राय के नाम पर इसका स्थापना किया था। यहाँ आप देखेंगे तो दो चीज़ है, चंदखुरी और आरंग। तो चंदखुरी में माता कौशल्या की भारत की एकमात्र मंदिर है चंदखुरी में, ठीक है। आरंग क्या है? आरंग को मंदिरों का शहर के नाम से इन्हें जाना जाता है। तो इतने चीज़ों को आपको याद रखना है। रायपुर में है स्वामी विवेकानंद हवाई पट्टी, कहाँ है? तो माना कैंप के पास है स्वामी विवेकानंद हवाई पट्टी। तो आप इसे भी याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। जब भी आपको रायपुर आएगा तो इतने चीज़ों को आपको रिवीजन करना है। क्या है, जब तक आप अच्छे से रिवीजन करते रहोगे तब तक आपके लिए क्या है, हर चीज़ आपको माइंड में अच्छे से स्टोर होता रहेगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। हाल ही में चर्चा में रहा देश का पहला मानव निर्मित जंगल छत्तीसगढ़ के किस जिले में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी, दुर्ग जिले में स्थित है। क्वेश्चन का डिटेल्स देखते हैं, यहाँ पर देखेंगे तो यह है क्वेश्चन का डिटेल।
नंदनी माइंस में देश का पहला मानव निर्मित जंगल बनकर तैयार 17 किलोमीटर क्षेत्र में फैला है। कितने किलोमीटर क्षेत्र में फैला है? तो ये 17 किलोमीटर क्षेत्र में फैला है, ठीक है। दुर्ग जिले के 27 किलोमीटर दूर नंदनी माइंस में देश का पहला मानव निर्मित जंगल बनकर तैयार हुआ है। करीब तीन सौ अंठावन हेक्टेयर क्षेत्र में यह फैला जंगल 2021 में बयालीस प्रकार के बयासी हज़ार तीन सौ बीस पौधे लगाए गए थे। अब पेड़ अब ये पौधे पेड़ बनकर तैयार हो गए हैं और हरियाली हरियाली यहाँ पर चारों ओर दिख रही है, ठीक है। तो सत्रह किलोमीटर में जैसे नंदनी क्या है, नंदनी में चूना पत्थर का खदान था। अब वो चूना पत्थर क्या है, वहाँ पर लगभग ख़त्म हो चुका है। तो जो खाली एरिया था उसको क्या है, जंगल के रूप में डेवलप किया गया है सरकार द्वारा। देखो अब यह क्या है, छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले में है नंदनी, जहाँ पर मानव निर्मित देश का पहला जंगल है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ के मैप में देखेंगे तो ये है छत्तीसगढ़ के मैप, और छत्तीसगढ़ के मैप में कहाँ है दुर्ग जिला, तो देखिए ये है दुर्ग जिला। जैसे दुर्ग जिला आया, ठीक है, वैसे आपको सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यही बन जाता है कि दुर्ग है, ठीक है, दुर्ग में है ये है भिलाई। भिलाई हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्यों क्यों इम्पोर्टेंट है? तो भिलाई में है भिलाई इस्पात संयंत्र, ठीक है, भिलाई इस्पात संयंत्र है। भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना कब हुआ था? तो 1955 में। कब? 1955 में भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना हुआ था। इस समय भारत में द्वितीय पंचवर्षीय योजना चल रहा था, द्वितीय पंचवर्षीय योजना चल रहा था भारत में। उस समय भिलाई में भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना किया था। इसका पहला उत्पादन कब प्रारंभ हुआ? तो पहला उत्पादन उन्नीस सौ उनसठ में प्रारंभ हुआ था। भारत के राष्ट्रपति थे, कौन थे? भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद द्वारा भिलाई इस्पात संयंत्र की क्या किया था, उस था उद्घाटन किया गया था। रूस के सहयोग से इसे बनाया गया है, ठीक है। किसके सहयोग से? तो रूस के सहयोग से इन्हें बनाया गया है। और भिलाई में ही है क्या है, मैत्री बाग। मैत्री बाग है यह भारत और रूस के मित्रता का क्या है, प्रतीक है। तो मैत्री बाग से भी आप याद रखेंगे। ये किसके अधीन है? तो जो बीएसपी किसके अधीन है? तो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, मतलब सेल के अधीन होता है। देश के टोटल जो पंद्रह प्रतिशत इस्पात है, ठीक है, देश के कितने पंद्रह प्रतिशत जो इस्पात है भिलाई से ही क्या होता है, उत्पन्न होता है, उत्पादन होता है। यहाँ जो है लौह अयस्क की आपूर्ति कहाँ से होता है? तो कांकेर जिला में है रावघाट माइंस, ठीक है, रावघाट माइंस से वहाँ से होता है। मैग्नीज, मैग्नीज का जैसे मैग्नीज का भी यहाँ उपयोग होता है, तो मैग्नीज मलाजखंड बालाघाट जिले से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। तो आप इतने चीज़ों को आप याद रखेंगे, ये सभी चीज़ें क्या है, इंपॉर्टेंट है। चलिए दुर्ग किस नदी के किनारे बसा है? तो दुर्ग आपका शिवनाथ नदी के किनारे बसा है। किस नदी? शिवनाथ नदी के किनारे बसा है। दुर्ग जिले की स्थापना कब हुआ था? तो दुर्ग जिले की स्थापना 1906 को हुआ था, ठीक है, 1906 को हुआ था दुर्ग जिले की स्थापना। आप इस, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर है एक चीज़, ठीक है, क्या नाम है इसका? जामुल। तो ये जो जामुल है, ठीक है, यहाँ पर प्रदेश का पहला, प्रदेश का पहला क्या है, सीमेंट संयंत्र की स्थापना हुआ था जामुल में, ठीक है। तो इन्हें भी आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। इन सभी चीज़ों को आपको अच्छे से याद रखना है, ये सब चीज़ क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जामुल सीमेंट संयंत्र दुर्ग में, यह प्रदेश का पहला क्या है, सीमेंट संयंत्र है। चलिए अब देखो, लेट जरूर हो रहा है लेकिन यार आपको याद करके चलना है, रिवीजन करते रहना है, ठीक है। हाल ही में छत्तीसगढ़ के आकाशवाणी कार्यक्रम हमारा हाथी हमार हाथी हमार गोट की प्रशंसा किसने किया है? तो इसकी प्रशंसा भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रशंसा की है। तो चलिए इसका डिटेल के बारे में जानते हैं। देखो, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ के हमर हाथी हमर गोठ रेडियो कार्यक्रम को सराहा। छत्तीसगढ़ की अनूठी पहल और इसके अनुभवों के साथ लाभ देश के दूसरे वन क्षेत्रों में रहने वाले भी लोग उठा रहे हैं। विगत सात वर्षों में आकाशवाणी के द्वारा हमर हाथी हमर गोठ कार्यक्रम दी जा रही है। हाथियों के विचरण की ये क्या है, सूचनाएं हैं। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने आज मन की बात कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ राज्य में हाथियों के विचरण की सूचनाओं के आधारित आकाशवाणी कार्यक्रम हमार हाथी हमार गोठ की सराहना की। बीते सात वर्षों से करीब यहाँ रेडियो पर एक लोकप्रिय लोकप्रिय क्या है कार्यक्रम का प्रसारण हो रहा है, जिनका नाम है हमर हाथी हमर गोठ। प्रस्तुत करता है श्री अमलेंदु मिश्रा ने किया है। इसका क्या है प्रसारण करते। यह राज्य के चार आकाशवाणी केंद्र अंबिकापुर, रायपुर और बिलासपुर और रायगढ़ केंद्रों में शाम पाँच बजे प्रसारित किया जाता है। तो इसके बारे में क्या है, जो नरेंद्र मोदी जी हैं भारत के वर्तमान में क्या है प्रधानमंत्री है और नीति आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष भी यही है, ठीक है, नरेंद्र मोदी जी। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। भारत के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? तो भारत में वर्तमान के राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू जी। छत्तीसगढ़ के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? तो छत्तीसगढ़ के वर्तमान में राज्यपाल है विश्वभूषण हरिचंदन, ठीक है। ये क्या है, महामहिम विश्वभूषण हरिचंदन बोलते हैं और राष्ट्रपति को ही महामहिम बोलते हैं, महामहिम महामहिम द्रौपदी मुर्मू। उपराष्ट्रपति कौन है? तो जगदीप धनखड़। उपराष्ट्रपति कौन है? जगदीप धनखड़ है। तो आप इसे भी आप याद रखेंगे, इतना चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जब भी कोई चीज़ आता है तो यार उससे रिलेटेड चीज़ों को आपको रिवीजन करना है, ठीक है। फटाफट कर लेंगे, ज़्यादा समय नहीं लगता है। हाल ही में राज्य स्तरीय कराटे प्रतियोगिता छत्तीसगढ़ के किस जिले में आयोजित हुआ है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी राजनांदगांव में। राजनांदगांव में राज्य स्तरीय कराटे प्रतियोगिता का क्या हुआ है, आयोजन हुआ है। चलिए यहाँ पर डिटेल से देखते हैं, आपको शायद यहाँ पर डिटेल अच्छा से ना दिखे, ठीक है, मैं पढ़ रहा हूँ उसको आप लोग सुनेंगे। शिक्षा मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने आज उनके निज निवास पर राजनांदगांव में आयोजित राज्य स्तरीय कराटे प्रतियोगिता में मेडल जीतने वाले रायपुर शहर के खिलाड़ियों ने मुलाकात की। मेडल जीतने वाले कराटे खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी खिलाड़ी नीता डुमरे, नीत, नीत, यहाँ पर इसको आप याद रखेंगे, ठीक है, ये है नीता डुमरे, इसको आपको याद रखना है। अंतर्राष्ट्रीय कराटे खिलाड़ी हर्षा साहू के नेतृत्व में शिक्षा मंत्री से मुलाकात की और मंत्री जी ने अग्रवाल ने इन अवसर पर विजेताओं को जीत की बधाई तथा शुभकामनाएं देते हुए उनके उज्जवल भविष्य की कामना की है। उल्लेखनीय है कि राजनांदगांव में राज्य स्तरीय कराटे प्रतियोगिता में रायपुर शहर के खिलाड़ियों ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए अनेक मेडल अपने नाम किए हैं। इस अवसर पर खिलाड़ियों का साथ कोच सर्वश्री अनीस मनिहार तथा अब्दुल रहीम खान तथा अशोक हियाल पप्पू भी शामिल थे। आप इसको दो चीज़ को याद रखना है यार, ठीक है। ये यहाँ पर क्या है, हर्षा साहू और नीता डुमरे, ये क्या है, हर्षा साहू और नीता डुमरे क्या है, कला कराटे खेल से संबंधित है, ठीक है। तो दोनों आप याद रखेंगे, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कहाँ हुआ है तो राजनांदगांव में हुआ है। तो छत्तीसगढ़ के मैप में देखेंगे, ये है छत्तीसगढ़ के मैप और छत्तीसगढ़ के मैप में है ये है राजनांदगांव, ठीक है। राजनांदगांव देखो यार, अब क्या हुआ है, राजनांदगांव का विभाजन हो चुका है, तो इसको मैं अपडेट नहीं किया हूँ। ये इतने वाला एरिया क्या है, मानपुर मोहला का है, और ये इतने वाला जो जिला कहाँ का है, तो ये खैरागढ़ छुईखदान का, मतलब ये क्या है, के सी जी जिला है। और ये हमारा कौन से है, तो ये हमारा एम एम ए सी, ठीक है, एम एम ए सी जिला है। और ये जो बीच वाला जो एरिया दिख रहा है, ठीक है यार, चलिए इसको दूसरे कलर में करते हैं, यहाँ पर ग्रीन कलर में कर रहे हैं, ठीक है। तो ग्रीन कलर में देखेंगे तो ये वाला हमारा जो पूरा एरिया है, ठीक है, ये क्या है, हमारा राजनांदगांव जिला है। तो राजनांदगांव जिला है, तो ये राजनांदगांव को देखो क्या बोलते हैं, राजनांदगांव को संस्कार धानी बोलते हैं, ठीक है। राजनांदगांव को किस नाम से और जानते हैं, तो इसका उपनाम है संस्कार धानी, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। राजनांदगांव में मिल मजदूर आंदोलन हुआ था, ठीक है, राजनांदगांव में मिल मजदूर आंदोलन हुआ था, इसे आप याद रखेंगे ठाकुर प्यारेलाल के नेतृत्व में। तो इतने चीज़ों को आपको याद रखना है, ये सभी चीज़ें क्या है, इंपॉर्टेंट है। डोंगरगढ़ है, डोंगरगढ़ में माँ बमलेश्वरी माँ की क्या है, मंदिर है, तो इन सभी चीज़ों को आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है यार। राजनांदगांव के ये जो टप्पा क्षेत्र है, ठीक है, ये टप्पा क्षेत्र है, यहाँ क्या मिलता है, तो स्वर्ण धातु प्राप्त होता है। राजनांदगांव के टप्पा क्षेत्र में क्या मिलता है, स्वर्ण धातु प्राप्त होता है, तो याद रखेंगे। चलिए chhattisgarh current affair session का हमारा अगला क्वेश्चन है, ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। हाल ही में दो दिवसीय आयुर्वेद एल्यूमिनी मीट स्वर्ण कुंभ का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका कहाँ किया गया इसका आयोजन? तो वर्तमान में रायपुर में, ठीक है। कहाँ पर किया गया? तो रायपुर में किया गया था। दो दिवसीय आयुर्वेद एल्यूमिनी मीट स्वर्ण कुंभ का आयोजन कहाँ किया गया था? तो रायपुर में किया गया था। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए इसके बारे में डिटेल देखते हैं। रायपुर में खुलेगा छत्तीसगढ़ का पहला आयुर्वेद विश्वविद्यालय। शिक्षा मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने की इसकी घोषणा। बोले पीएम मोदी की आयुर्वेद की जो दिशा में कार्य कर रहे हैं उनको क्या है बढ़ावा देने के लिए यह कार्य किया रहा, किया जा रहा है। छत्तीसगढ़ का पहला आयुर्वेद विश्वविद्यालय राजधानी रायपुर में खुलेगा, इनकी घोषणा शिक्षा मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने ही कर दिया है, ठीक है। उन्होंने श्री नारायण प्रसाद अवस्थी शासकीय आयुर्वेद महाविद्यालय दो दिवसीय आयुर्वेद एलुमनी, एलुमनी मीट में स्वर्ण कुंभ का शुभारंभ किया। कॉलेज से पढ़कर निकलकर तथा देश विदेश में सेवाएं दे रहे पुराने डॉक्टर को भी यहाँ पर सम्मानित किया। शिक्षा मंत्री बृजमोहन अग्रवाल ने आयुर्वेद हमारे जीवन पद्धति का एक अंग है, हमारे घरों के रसोई अपने आप में एक आयुर्वेद औषधि का केंद्र है। एक जानकार व्यक्ति इसकी सही उपयोग करके निरोग पाया जा सकता है, निरोगी क्या है काया भी प्राप्त किया जा सकता है। आयुर्वेद आदिकाल से है जंगल में लंका में लक्ष्मण जी की मूर्ति मूर्छित हुए थे। यह भी क्या बोले, जब क्या है जब लंका में लक्ष्मण जी मूर्छित हुए थे तब वैद्यराज सुषेण ने आयुर्वेद के जरिए उनकी क्या है जान बचाई थी। तो ये आयुर्वेद क्या है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। अगर आपको इसकी अच्छी से नॉलेज है तो आपके जो घर में जो किचन है वही आपके लिए क्या है आपको निरोगी जीवन बनाने के लिए पर्याप्त है, ठीक है। तो याद रखेंगे यार ये सभी चीज़ें क्या है इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। हाल ही में चर्चा में रहा स्वतंत्रता सेनानी शहीद रामाधीन गोंड की प्रतिमा छत्तीसगढ़ के किस जिले में बनाया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी राजनांदगांव जिले में। चलिए क्वेश्चन के बारे में डिटेल से देखते हैं। खाद्य मंत्री, वर्तमान में छत्तीसगढ़ के खाद्य मंत्री कौन है? तो दयाल दास बघेल शहीद वीर शहीद वीर रामाधीन गोंड शहादत दिवस कार्यक्रम में शामिल हुए। खाद्य मंत्री ने बताया कि प्रदेश के प्रदेश में राजनांदगांव जिले में स्वतंत्रता सेनानी शहीद वीर रामाधीन गोंड शहादत दिवस कार्यक्रम में शामिल होकर उन्होंने अन्याय के खिलाफ, मतलब क्या है जो रामाधीन गोंड जी हैं, इन्होंने क्या है अन्याय के खिलाफ संघर्ष, मातृभूमि के प्रति समर्पण और बलिदान के लिए कार्य किया। उनके इस योगदान को हमेशा याद किया जाएगा। श्री बघेल ने समाज की मांग की। श्री बघेल ने क्या है जो गोंड समाज की मांग, मांग पर उन्होंने शहीद वीर रामाधीन की प्रतिमा निर्माण के लिए 10 लाख रुपए की क्या है घोषणा की है। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब रामाधीन गौड़ कौन थे तो इसके बारे में जानिए।
2 जुलाई 1920 में राजनांदगांव जिले के खुज्जी क्षेत्र के गांव बदराटोला में इनका क्या हुआ था, जन्म हुआ था रामादीन गोंड का। ठीक है, शहीद वीर रामादीन जंगल सत्याग्रह आंदोलन में लगातार भाग लेते रहे और 21 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को शहीद हो गए। उनकी स्मृति में ग्राम बदराटोला में प्रतिमा तथा सांस्कृतिक भवन का भी निर्माण किया जाएगा। तो इन्हें आप याद रखेंगे, जो बदराटोला जंगल सत्याग्रह पढ़ते हैं ना राजनांदगांव में, उन्हीं का क्या है, ये नेता थे। ठीक है, तो इन्हें भी आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। चलिए, करंट अफेयर के सेशन का यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.